देश के सबसे बड़े और सबसे चोड़े टनल का लोकारपन सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गड़करी और मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चोहान ने किया। ये टनल मध्यप्रदेश के रीवा में सीधी और रीवा को जोड़ने वाला टनल है। इस मौके पर मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चोहान ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद मोदी के नेतरत में देश के विकास का महायग चल रहा है। हमने बांद बना कर तयार किया है और नहरों का जाल बिचा दिया। एक नहीं अनेकों सिचाई की योजनाए विंध में बनी है। बिजली की विवस्था एक तरफ जहां सिंग्रॉली में कई पावर प्लांट लगे वहीं रीवा में एक समय में दुनिया का सबसे बड़ा 750 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट लगा। तो बिजली का इंदजाम और सडकों का जाल बना। चोतरफा रीवा हो सतना हो सीधी हो सिंग्रॉली हो शांदा सडकों का जाल बिचा है। रीवा में सीधी और रीवा को जोड़ने माजी है। भारत की सबसे चोड़ी और मध्व देश की सबसे लंबी तनल का लोकारपन करने आज भूतल परिवहन मंत्री श्रीमान नितिन गड़करी जी भी आ रहे हैं प्रधान मंत्री श्रीमान नरेंद्र मोधी जी के नेत्रतों में देश के विकास का महयग चल रहा है और आज आप देखिए विंध हमारा अद्भूत विकास के पत्षपर है चाहे विंध में सिचाई की उजनाओ का जाल हो हमने बांध बना के तैयार किया और नेरों का जाल बिछा दिया एक नियने को सिचाई की उजनाओ विंध में बनी बिजली की विवस्था एक तरफ जाने सिंग्रोली में कई पावर प्लांट लगे में रीवा में एक समय दुनिया का सबसे बड़ा 750 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट लगा तो विंध में बिजली का इंतिजाम और सडकों का जाल चोट अरफा आप रीवा हो सतना हो सीधी हो सिंग्रोली हो सांदार सडकों का जाल बिछा हुआ है मुखिबंती शिवरा सिंग चोहान ने कहा कि 2443 करोड 89 रुपे की लागत से सडकों के काम का लोकारपण हो रहा है जिसमें ये टनल भी समलित है और शिला न्याज भी हो रहा है ये टनल बनी है इसके दूसरी तरफ शांदार सडकी जुड़ी हुई है ये टनल हमारी बेहतरी इंजिनिरिंग प्रतिभा का नमूना है मोनिया घाटी को बीच में काट कर दो सुरंगे बनाई गई है चुरहट वाइपास में तीन तीन लेन की दो टनल बनाई गई है वो आपस में साथ इस्थानों से जुड़ी है टनल को बनाने में लगभग 14 करोड रुपे की लागत आ आज 2443 करोड नवासी लाख के सडकों के कामों का लोकारपन भी हो रहा है जिसमें टनल भी संब्लित है और सिलान्यास भी हो रहा है यह टनल और सडकें विशेस का टनल एक तरह भारत की सबसे चौथी चौरी टनल बनी है तो दूसरी तरफ साथ दूसरी तरफ उसके साथ सांडार सडकें चुड़िये हैं यह टनल हमारी बहतरीन इंजिनिरिंग की प्रतिवा का नमूना है पूर इस्तित ग्राम बदवार के मोहनिया घाटी को बीच से काट कर दो सुरंगे बनाई गई है चुरहट बाइपास में तीन तीन लैन की द साथ स्थानों से जुड़ी है कि टनल को बनाने में लगबग एक हजार चार करोण रुपे की लागत आई है कि टनल का का म कि निरधारित समय से च्छे मईने पहले पूरा कर लिया गया है कि टनल के अंदर सीची टीवी कैमरे हैं पंक्य फाइर कंट्रोल सिस्टम है कि खबरें जो आपके काम की हैं वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विशलेशन हम करते हैं सट्यका अनवेशन दखल नियूज आपके हक्त में आप देख रहे हैं दखल नियूज